नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं नरेश शर्मा आपके बीच में आपका वेलकम है डॉक्टर mukesh pancholi ऑफिशियल पर। आज अपन चर्चा करने जा रहे हैं evaluation पर। और अगर evaluation की अपन बात करें तो evaluation का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो होता है मूल्यांकन। क्या अर्थ होता है इसका? मूल्यांकन अर्थ होता है। और मूल्यांकन एक प्रक्रिया है, इट्स ए प्रोसेस। अपन क्या कहेंगे, ये एक प्रोसेस है, एक प्रक्रिया है जो चलती रहती है। ये जो टर्म्स मूल्यांकन की आई है वो आई है सी सी ई से, यानी continuous and comprehensive evaluation. First जो सी का अर्थ होता है वो होता है कंटिन्यूइंग, कंटिन्यू यानी कंटिन्यूटी का अर्थ होता है सतत, रेगुलर जिसको अपन कह सकते हैं। और कॉम्प्रिहेंसिव का अर्थ होता है जिसमें स्कॉलास्टिक एंड को स्कॉलास्टिक दोनों यानी शैक्षिक और सह शैक्षिक दोनों प्रकार की जो गतिविधियां शामिल होती है उसको अपन क्या बोलते हैं, कॉम्प्रिहेंसिव। इसमें दो प्रकार के evaluation होते हैं, जिसको एक को तो फॉर्मेटिव बोलते हैं, दूसरे को समेटिव बोलते हैं। फॉर्मेटिव को शॉर्ट रूप में अपन एफ ए के नाम से जानते हैं, जबकि समेटिव को अपन शॉर्ट रूप में एस ए के नाम से जानते हैं। ठीक है, फॉर्मेटिव का जो हिंदी अर्थ होता है वो होता है संरचनात्मक, और समेटिव का हिंदी अर्थ होता है योगात्मक। और संरचनात्मक जो होता है इसको ड्यूरिंग द स्टडी यानी अध्ययन के दौरान जब बच्चे का आप चाहे आप यूनिट टेस्ट लेते हो, जिस तरीके का टेस्ट लेते हो, वो टेस्ट कौन सा होता है, फॉर्मेटिव टेस्ट कहलाता है। जबकि अगर जो बच्चे की हाफ ईयरली और मेन एग्जाम्स होती है जिसको अपन एनुअल एग्जाम के नाम से जानते हैं, वो बच्चे की एग्जाम कहलाती है समेटिव, और ये होती है at the end of the term यानी सेशन के अंत में जो एग्जाम होती है हाफ ईयरली। मैंने हाफ ईयरली इसलिए लिखा है कि पिछली बार एग्जाम में हाफ ईयरली को योगात्मक में सम्मिलित किया गया था। एक्चुअली evaluation करने का पर्पज क्या है, एम का क्या है, क्यों अपन evaluation करते हैं, तो देखिए, to know abilities and capabilities of a pupil and learner. एक अधिगमकर्ता की, एक बच्चे की हमको यदि कैपेबिलिटीज क्षमताओं का आकलन करना होगा तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, evaluation करना होगा। एक टर्म और आती है असेसमेंट, और असेसमेंट का अर्थ होता है आकलन। आकलन में आपको तीन तरीके से ध्यान रखना है, आकलन एज, फॉर और ऑफ। एज यानी <clears throat> के लिए, एज यानी के रूप में, फॉर यानी के लिए, ऑफ यानी का। तो ये तीन जो टर्म है वो आपको ध्यान रखनी होगी। असेसमेंट कैसा होता है, ये तीन के अलावा चौथा और कोई नाम यदि आता है तो वो असेसमेंट नहीं होता। तो आप सभी का हार्दिक स्वागत है इस प्लेटफॉर्म पर, और एक बार पूरी क्लास को सभी अच्छे से शेयर कर दीजिए। Thank you everyone.